दोस्तों, food सबकी ज़रूरत भी है और सबकी पसंद भी है। दिन में तीन टाइम हमें खाना चाहिए रहता है। सो, इस इंडस्ट्री में स्कोप भी बहुत ज़्यादा है। इंडियन food industry है वो अराउंड 60 लाख करोड़ से ज़्यादा की इंडस्ट्री है, जिसमें fresh food, process food, online service सारी चीज़ें इंक्लूडिंग है। और ये इंडस्ट्री जो है वो कंटिन्यूस ग्रो कर रही है। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आपको अवेलेबल है। एज अ करियर आपका ऑप्शन सिर्फ और सिर्फ एज अ chef नहीं है। यहाँ पे chef के अलावा और बहुत सारे क्रिएटिव और टेक्निकल careers अवेलेबल है। सारे careers हम डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा। Hello friends, welcome to Top Career. This is Mohammed and today we're going to discuss careers in food industry. तो सबसे पहला जो ऑप्शन है वो है food जर्नलिस्ट या फिर food ब्लॉगर। अगर आपको food industry में इंटरेस्ट है और आपका इंटरेस्ट है आर्ट्स में, राइटिंग में आपका इंटरेस्ट है, जर्नलिज्म में आपका इंटरेस्ट है, तो दोनों को मिक्स करके आप एज अ food जर्नलिस्ट या फिर food ब्लॉगर बन सकते हो। आपका काम क्या रहेगा, तो आपको food के रिलेटेड आर्टिकल्स लिखने रहेंगे। आप मैगजीन्स, बुक्स वगैरह के लिए आर्टिकल्स लिख सकते हो। ये प्रोफेशन में जाने के लिए कोर्स कौन सा करना होगा, तो यहाँ पे जाने के लिए आप बीए इन क्रिएटिव राइटिंग कर सकते हो, या फिर बीए इन जर्नलिज्म कर सकते हो, या फिर diploma in creative and professional writing कर सकते हो। सो ये सारे कोर्सेज करने के बाद में आप इस फील्ड में जा सकते हो और food और जर्नलिज्म को मिक्स करके आप अपना करियर बना सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है food फोटोग्राफी एंड वीडियोग्राफी। दोस्तों, अगर आपका माइंडसेट क्रिएटिव है और food industry में आपको इंटरेस्ट है तो दोनों को मिक्स करके आप इस फील्ड में जा सकते हो। यहाँ पे आप food की फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी कर सकते हो। बहुत सारे रेस्टोरेंट्स वगैरह को यहाँ पे रिक्वायरमेंट रहती है, उनके मेनूज के लिए फोटोग्राफ चाहिए उनको। एडवर्टाइजिंग करने के लिए जो कंपनीज रहती है ऑनलाइन सर्विसेज की, फॉर एग्जांपल जोमेटो, स्विगी वगैरह हैं, उनकी भी रिक्वायरमेंट रहती है कि उनको food के अच्छे अच्छे फोटोग्राफ चाहिए और शॉर्ट वीडियोस चाहिए। सो वो सारी चीज़ें आप बना सकते हो और इस फील्ड में जा सकते हो। यहाँ पे जाने के लिए आपको, आपको कौन से कोर्स कर सकते हो, तो बीए या फिर बीएससी कर सकते हो आप फोटोग्राफी में, या फिर डिप्लोमा इन फोटोग्राफी कर सकते हो, या फिर कोर्स नहीं करना है तो सिर्फ फोटोग्राफी की ट्रेनिंग लेकर भी यहाँ पे जा सकते हो। यहाँ पे आप एज अ food व्लॉगर भी बन सकते हो और अपने खुद के वीडियो शूट करके एक यूट्यूब चैनल वगैरह भी आप बना सकते हो। उसके बाद में एक ऑप्शन है आपके पास में वो है food साइंटिस्ट या फिर food टेक्नोलॉजिस्ट। अगर आप टेक्निकली साउंड हो और एनालिटिकल माइंडसेट है आपका, टेक्नोलॉजी में इंटरेस्ट है, तो food और टेक्नोलॉजी दोनों को मिला करके इस फील्ड में आप जा सकते हो। यहाँ पे आपका काम क्या रहेगा? सो प्रोसेस इंडस्ट्री में आपका काम रहेगा। प्रोसेस इंडस्ट्री मतलब कि जो प्रोसेस food रहते हैं, फॉर एग्जांपल बिस्किट्स है, चिप्स है, ठीक है, उसके अलावा बहुत सारे food जो पैकेट्स में अवेलेबल रहते हैं, वो सारे फूड्स जो है वो इंडस्ट्री में बनाए जाते हैं, जिसमें एडिशनल प्रिजर्वेटिव्स, एडिशनल जो है एसेंस वगैरह डालते हैं वो लोग। सो इसके अंदर में आप रिसर्च में जा सकते हो। यहाँ पे आप इम्प्रूवमेंट इन food प्रिजर्वेटिव्स के लिए काम कर सकते हो, या फिर आर्टिफिशियल टेस्ट एसेंस जो है उसके इम्प्रूवमेंट के रिगार्डिंग में आप काम कर सकते हो। Food packaging and food processing techniques के रिगार्डिंग में आप काम कर सकते हो। यहाँ पे जो है आपका काम जो है वो बड़ी-बड़ी जो कंपनीज है, फॉर एग्जांपल नेस्ले है, कोका कोला है, उस तरीके की जो बड़ी कंपनीज है उनमें आप काम कर सकते हो। यहाँ पे जाने के लिए कौन सा कोर्स करना होगा, तो आप डिप्लोमा इन food टेक्नोलॉजी कर सकते हो, या फिर बीएससी इन food टेक्नोलॉजी कर सकते हो, या फिर BE bachelors in engineering in food technology आप कर सकते हो। सो ये सारे कोर्स करने के बाद में आप इस फील्ड में जा सकते हो। उसके बाद में आपके पास में ऑप्शन है, आप एज अ food इंस्पेक्टर काम कर सकते हो। तो यहाँ पे ये एक गवर्नमेंट जॉब रहेगा। अगर आपको गवर्नमेंट जॉब चाहिए और food में भी इंटरेस्ट है तो इस फील्ड में जा सकते हो। यहाँ पे जाने के लिए आपको क्या करना होगा, तो यहाँ पे किसी भी फील्ड में आप बैचलर डिग्री कर सकते हो और उसके बाद में आपको गवर्नमेंट का एक एग्जाम देना होगा। सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट में वैकेंसीज जैसे आती है food इंस्पेक्टर के लिए, तो वहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। बैचलर्स डिग्री किसी भी फील्ड में होगी चलेगा, लेकिन उनके जो पेपर्स आएंगे वो food के रिलेटेड में होंगे, तो उसका नॉलेज आपको चाहिए होगा। सो अगर आप अभी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में हो और प्लान कर रहे हो इस तरीके के गवर्नमेंट जॉब की, food इंस्पेक्टर बनना है, तो बेटर है कि आप BSc in food, food industry में आप food टेक्नोलॉजी या ऐसी कुछ फील्ड में बीएससी कर लो, उसके बाद में उस जॉब के लिए अप्लाई करो तो आपके लिए बेटर रहेगा। आपका रोल क्या रहेगा यहाँ पे, तो आपको इंस्पेक्शन करना होगा। फॉर एग्जांपल रेस्टोरेंट्स, बेकरी वगैरह में जाकर आप इंस्पेक्शन कर सकते हो कि किस तरीके का किचन है, हाइजीन वगैरह क्या है, वो सारी चीज़ें। और food प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में जाकर के आप इंस्पेक्शन कर सकते हो। सो ये सारी चीज़ें, आपका ये रोल रहेगा इस फील्ड में जाने के बाद में। सो आपका गवर्नमेंट जॉब का माइंडसेट है और food industry में जाना है तो यहाँ पे आप जा सकते हो। उसके अलावा नेक्स्ट ऑप्शन है आपके पास में डाइटिशियन। आप एक डाइटिशियन या फिर न्यूट्रिशनिस्ट बन सकते हो। यहाँ पे आपको BSc in food and nutrition करना होगा और उसके बाद में इंडियन डाइटी डाइटिशियन एसोसिएशन पे आपको रजिस्टर करना होगा एज अ डाइटिशियन। उसके बाद में आप एज अ डाइटिशियन काम कर सकते हो। आपका रोल यहाँ पे क्या रहेगा, तो हॉस्पिटल्स, चाइल्ड केयर सेंटर में आप काम कर सकते हो। आपको सजेस्ट करना होगा लोगों को कि उनकी डाइट में क्या-क्या चेंजेस करना है, जो पेशेंट्स हैं उन लोगों को, जो चाइल्ड है उन लोगों को, या फिर आप जिम, फिटनेस सेंटर्स वगैरह में काम कर सकते हो और पर्टिकुलर कम्युनिटी के सर्व कर सकते हो। जो फिटनेस में जिनका इंटरेस्ट है उनको आप जो है food जो है वो रेफर कर सकते हो। आप स्पोर्ट्स अकेडमी में काम कर सकते हो, जो एथलीट्स वगैरह रहते हैं उनकी डाइट में क्या चेंज करना है, उनके वेट के अकॉर्डिंग क्या-क्या चीज़ें करना है। सो ये सारी चीज़ें आप वहाँ पे कर सकते हो। उसके अलावा दूसरा स्कोप देखा जाए तो कॉमन सा स्कोप है, आप एज अ chef काम कर सकते हो। अगर कंप्लीटली food में ही आपका इंटरेस्ट है, food बनाना आपको अच्छा लगता है, तो आप एज अ chef किसी रेस्टोरेंट में या किसी बेकरी वगैरह में आप काम कर सकते हो। यहाँ पे आपका काम क्या रहेगा, सो पर्टिकुलर food जो है उसमें कुछ इम्प्रूवमेंट करना है। फ्रेश food की बात कर रहे हैं हम हम लोग यहाँ पे। फ्रेश food, उसका टेस्ट वगैरह, टेक्सचर वगैरह कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, कैसे कुछ नई डिश आप बना सकते हो, वो सारी चीज़ें आपको करना रहेगा। उसके लिए कोर्स जो है, बहुत सारे कोर्सेज अवेलेबल है। आप बीए इन कैटरिंग टेक्नोलॉजी में कर सकते हो, आप bachelors in catering and culinary arts कर सकते हो, आप diploma in food and beverages कर सकते हो, आप diploma in bakery and confectionery कर सकते हो, या फिर आप craftsmanship course in food and beverages कर सकते हो। यहाँ पे आपको food के रिलेटेड में उसके टेक्सचर है, कलर है, टेस्ट के रिलेटेड में सारी चीज़ें प्रैक्टिकल और थियरी दोनों चीज़ें आपको सिखाई जाएगी। इसके अलावा नेक्स्ट आपके पास में ऑप्शन है रेस्टोरेंट मैनेजर। अगर आपको बिजनेस में इंटरेस्ट है और food के रिलेटेड बिजनेस में इंटरेस्ट है तो ये जॉब आपके लिए बढ़िया रहेगा। आप एज अ किसी भी रेस्टोरेंट बार में एज अ मैनेजर काम कर सकते हो। आपका रोल क्या रहेगा, सारी चीज़ें मैनेज करना, स्टाफ से लेकर के जो मेन्यू डिसाइड करना है, मेन्यू के जो प्राइस रखने हैं, उसके अलावा रॉ मटेरियल्स कहाँ से लेना है, किस तरीके से marketing करनी है, सारी चीज़ें आपके अंडर में रहेगी। सो वो सारी चीज़ें आप कर सकते हो। अगर आपका बिजनेस में इंटरेस्ट है और food में इंटरेस्ट है तो आप यहाँ पे जा सकते हो। यहाँ पे जाने के लिए कोर्सेज कौन से करने रहेंगे, तो यहाँ पे बैचलर्स in hotel management कर सकते हो, बीएससी इन हॉस्पिटैलिटी कर सकते हो, या फिर बीए इन hotel management वगैरह कोर्स आप कर सकते हो। सो बहुत सारे अलग-अलग ऑप्शंस हमने डिस्कस किए food industry में। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, आपके काम का हो, तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में, और ऐसे ही career related, job related, education related information आपको चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.